दोस्तों आज हम सब केदार्नाजी के दर्शन करना चाहते हैं पर क्या आपको पता है कि केवल केदार्नाजी के दर्शन करने से आपकी यातरा संपूर नहीं होगी जी हां सही सुना आपने केदार्नाजी के साथ साथ चार और मंदिरों के दर्शन भी आपको करने होंगे तब क करेंगे आप अपनी आत्रा संपून आइए समस्ते हैं विस्तार से आपको जाना होगा पंचकेदार के सारे मंदिरों में पंचकेदार यानि हिंदुओं के पाच्छे मंदिरों का सामोईग नाम है ये पंचकेदार मंदिर हैं केदार नाज जी तुम्यनाज जी रुद्रनाज जी मद्य मायश्वर जी और कलपेश्वर महादेव ये सारे ही मंदिर उत्राखंड में मौजूद है रिसेंटली ही हमने रुदरनाच जी की पूरी डीटेल वीडियो अपलोड की थी वो भी आप जरूर चेक करें उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आएए अब हम रोट मैप से समझते हैं कल पेश्वर महादेव जी के लिए आपको हेलांग से उर्गम जाना होगा फिर वहां से सीधा आप आएंगे गोपेश्वर और वहां से सगरगाओं से आप सीधे रोदरनाच जी जाएंगे उसके बाद आप सीधे मंदल होते हुए चोपता पहुँचेंगे और चोपता से जाएंगे सीधे तमिनाच जी फिर वहां से सीधे जाएंगे आप और और वहां से आप सीधे पहुचेंगे स streets अप्रे और और गरिकुंड होते हुए आप पहुचेंगे केदारनाच जी धाम जहांके डिडिट वीडियो का लिंक आपको मिलेगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसको भी जरूर चेक करें तो रुद्रनाथ और केदरनाजी की डीटेल वीडियो आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगी उसके अकॉर्डिंग आप अपनी यात्रा प्लैन कर सकते हैं और हाँ दोस्तों अगर ये वीडियो आपको इंफोर्मेटिव लगी तो लाइक शेर और चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें और हाँ कमेंट सेक्षन में हर हर महादेव जरूर लिखें